हाई लवलीज मेरा नाम है आरजे महक और आज बहुत ही सिंपल सी एक ट्रिक है है वो हम देखने वाले है काजल पेंसिल लिक्विड आई-लाइनर जेल आई-लाइनर कैसे अपलाई किया जाए अभी यहाँ पे एक डिस्क्लेमर यह है कि साधी प्रोडक्स मैंने खुद के पैसो से खरीदी है यह स्पॉंसर विडियो नहीं है सबसे पहले हम देखेंगे मेबिलीन कलोसल काजल है हमारे पास अगर आप बेगिनर है अभी अभी शुरू किया है आई-लाइनर लगाना तो आई-सजेस्ट कि आप काजल पेंसिल से शुरूआत कीजिए आपकी आखों पर करना है सो सिम्पल थोड़ा सा अपने हाथों से स्ट्रेच करके अपने आखों को देखें कितना टाइम लगा हमें शायद कुछ सेकेंड दूसरी आख पर ट्रॉई करते हैं अब इसे कनेक करना है लेकिए होगे लाइनर जब हम वाटर लाइन पे काजल लगाते हैं उसका भी एक ट्रिक है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी हमें एंड से शुरू करना है और हम क्या करते हैं सीधा यहाँ पे आ जाते हैं लेकिन हमें बिल्कुल स्लोली स्लोली जाना है देखें ऐसे वान टू वान टू देखें और यहाँ से थूगणा स्ट्रेच कीजिए आख और यहाँ बिखें आपकी आखों का पूरा शेप चेंज हो जाएगा अब हम लगाएंगे लिक्विड लाइनर मेरा फेवरिट लिक्विड लाइनर यह है यह अभी आपको अजीब लग रहा है लेकिन हम इसे कनेक्ट करेंगे अब हम देखेंगे दूसरी आख पर दॉट्स या स्पेस बनाएंगे देखें मैं अब कनेक्ट ही कर रही हूँ तो आप देख सकते हैं मेरी दोनों आखे चले लिक्विड आइलाइनर के बाद हम जेल आइलाइनर लगाएंगे और बेरे पास है Maybelline का My Studio Lasting Drama Gel Eyeliner 01 Blank ये है इसका ब्रश मैंने इस जेल आइलाइनर का रिव्यू किया है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूँगी प्लीज आप चेक आउट कर सकते हैं देखें और इसे हम स्प्रेक कर देंगे अगर आपको confidence नहीं है कि आप कैसे लगा पाओगे और नस्दीक नस्दीक डॉट बना दीजी आप तो बहुत असान होगा उसे connect करना आप डॉट वाला या space वाला ये trick है, hack है उसे try करेगा और मुझे comment box में लिखके बताएगा कि ये trick, ये hack आपको कितना helpful रहा Thanks for watching my video, bye bye